हे गाईस मैं हो स्वांदीप आप देगरों इंजीन स्टाट गाईस आज मैं आप सब को दो स्कूटर के अंदर कम्पेर करके दिखाने जाए यहाँ दोस्तों एक है हे हीरो मैस्टर वानटीपाई बीए सिक्स और दूसरा है टीपेस एंटॉक डेस एडिसन वानटीपाई खास करके यह लेडिस स्कूटर है और इसकी स्टाइल काफी अच्छी है अगर मैस्टर की आउटलॉकिंग की बात की जाए तो यहाँ पे भी भेडी नाइस एंड स्टाइलिस लुकिंग अब देख पाऊगे लेकिन दूस्तों दोनों की आउटलॉकिंग पे अगर कम्पेर क करता है LED लेकिन मैस्टर का हेडलाइट भी काफी नाइस डिसाइन है यह बालब है हेलोजीन बालब अगर कॉंपेर किया जाए तो इंटर का ज्यादा स्टाइलिस हेडलाइट की लुकिंग अब देख पाऊगे इंटर की जो सामने की टायर की साइज है वह 180 12 की साइज है और का जो सामने की ब्रेक की साइज है वह 190 mm है मैस्टर पे दोस्तों आप ऑप्सटनल ब्रेकिंग सिस्टेम देख पाऊगे यानि की डिस एंड डरम दोनों तरह की ब्रेकिंग अबेलेबल है लेकिन दोस्तों ब्रेकिंग कैपसिटी पे इंटर्क का ज्यादा अच्छा ब्रेकि मैस्टर पर दोस्तों आपको seat को open करना पड़ेगा उसके पाथ आप fuel बढ़ सकते हो इसकी fuel tank की capacity 5.5 liter की है इंटर की जो पीछे की suspension है वो coil spring weight hydraulic gamper suspension आप देख पाओगे लेकिन मैस्टर पर दोस्तों single coil spring hydraulic type suspension आप देख पाओगे इंटर की जो engine capacity है single cylinder 4 stock SI air cold fuel injector 124.8 cc का engine है इसकी max power 9.38 PS 7000 rpm, max torque 10.5 Nm 5500 rpm इसकी engine पर आप old valve देख पाओगे चलिया दोस्तों आप master की engine को देख लेते हैं यहाँ पर आप air cold 4 stock single cylinder OAC 125 cc का engine देख पाओगे इसकी max power 9.12 PS 7000 rpm, max torque 10.4 Nm 5500 rpm यह turbo help का engine है और fuel injector दोनो scooter पे ही अब देख पाओगे दोनो scooter पे engine power पे थोरा सा changes है इंटर की जो पीछे की braking system है वो 130 mm का drum brake है disc brake नहीं है company पर बेट करता है drum brake पीछे पे master की जो पीछे की braking system है वो 130 mm का drum brake है यह भी drum brake है दोस्तों पीछे की braking पे दोनो scooter के अंदर कोई different नहीं है इंटर की जो पीछे की tire की size है वो 110, 80, 12 की size है इंटर की दोनो tire ही tubeless है और master की जो पीछे की tire की size है वो 90, 100, 10 का size है यानि की दोस्तों दोनो scooter के पीछे की tire की size पे हमें different दिखने को मिला इंटर की जो exhaust है वो काफी stylish है अब देख रहो आपके सामने है इसकी जो style है इसकी जो looking है वो काफी nice है master का भी exhaust का style काफी nice है अगर compare के आजाए तो इंटर का ज्यादा stylish exhaust की style आप देख पाओगे इंटर की जो पीछे की backlight की design है वो काफी stylish है ये LED है ये बाल्प नहीं है company प्रोबरेट करता है LED और इसके design काफी nice है अगर master की पीछे की backlight की design को देख जाए तो master का भी काफी stylish backlight की design अब देख पाओगे इसकी indicator के साथ इसकी backlight की design attach हुआ है इंटर की meter के particular की बात की जाये तो यहां पे एंटर आप digital meter देख पाओगे यहां पे tripping के लिए fuel यहां पे speed meter बो इहां पे digital ही देख पाओगे लेकिन दोस्तों मैस्टरों का जो मीटर कैपसिटी है यहाँ पर आप देख रहे हो यहाँ पर इसकी जो स्पीड मीटर है वो एनालोग है बाकि सब यहाँ पर आप डिजिटल देख पाओगे इन दोनों स्कूटर के अंदर सभी पार्ट को मैंने पार्ट पार्ट करके डिफरेंट करके आप सब को दिखाया दोनों के दोनों स्कूटर अपने अपने जगा पे एकदम बेस्ट है दो स्कूटर ही BS6 and 125 CC का है अगर आप खरीदना चाहते हो तो मेरे ख्याल से N-Turk खरीदन झाल से N-Turk